करोना संक्रमन से इंदीनों दुनिया दहसत में है तो दूसरी और एक विसालकाय लगुगरा धर्ती की और बढ़ता चला आ रहा है इसे लोगों में काफी डर का महौल है यह लगुगरा या उलकापिंड 29 अप्रेल को धर्ती के करीब पहुँच रहा है तो लोग पहले डरना छोड़ दें क्योंकि पिर्तिवी से 63 लाग किलोमेटर दूर से यह स्ट्राइट गुजरेगी इसका असर फिलहाल पिर्तिवी पर नहीं पढ़ने वाली है क्योंकि चंद्रमा की बात करें तो पिर्तिवी से इसकी दूरी लग बग 38 लाग किलोमेटर है यानि चंद्रमा से भी 25 लाग किलोमेटर दूर से यह स्ट्राइट गुजरने वाली है नासा ने साफ कर दिया है कि अभी लोगों को डरने की कोई जिरूरत नहीं है लेकिन खत्रा टला नहीं है यह लगुगरह गुरुत्विय चकर लगाते हुए सन 2009 नवाशी में पिर्तिवी के बहुत करीब आ जाएगे तब डरने की बात हो सकती है क्योंकि उस समय पिर्तिवी से इसकी दूरी महज 18 किलोमेटर होगी माना जाता है धर्ति पर प्रले अधित काल में लेगुगरोह के कारण ही आया होगा तब ही डाना सोर जैसे बिसलकाई जीवों का अस्तित्व खत्म हो गया यह लगुगरह हमारे सोर परिवार का सदश है पिर्तिवी के समान यह भी सूरी की परिकर्मा करते हैं मंगल और ब्रहसपति ग्रह के बीच यह लाखो करोडों की संख्या में मौजूद है आपको लगता होगा आंतरिश में ग्रह और तारे बहुत मनमुहक दिखता होगा लेकिन हगीकत में आंतरिश में बहुत सारा लगुगरह भरे पड़े हैं जो कच्रे के समान सुरी के चकर लगा रहे हैं यह कभी-कभी ब्रहसपति ग्रह के गुरुत्व से छिटक कर धरती की ओर आ जाता है जिस कारण इनके पिर्थिवी से यकराने के असंका बनी रहती है यही बज़य है कि दुनिया के अंतरिश एजन्सियों की नजर इस पर टिकी रहती है इधर अप्रेल के अंत में धरती के करीब आरह लगुगरह का आकार करीब 4 किलो मीटर माना जा रहा है बैज्यानिकों इसका नाम 1998 ओवर 2 दिया है क्योंकि इस लगुगरह का खोज 1998 में किया गया था तभी से बैज्यानिकों की नजर इस पे टिकी हुई है इसकी कच्छा चप्टी है और यह सूर की परिक्रमा करने में 1344 दिन कसमे लेता है लेकिन यह जितना भी साल है धरती से अगर टकराता है तो जरा भी संदेह नहीं कि महा परले ला सकता है लेकिन डरने की वात नहीं है इस बार यह लगुगरह प्रित्वी के काफी दूर से गुजरेगा और 2009 में भी धरती से टकराने की आसंका नहीं की जा सकती है इसलिए मीडिया और सोसल मीडिया की अफवाहें गलत है पैग्यानिकों ने गन्ना करके बताया है कि सुल्लह अप्रेल 2009 को यह धरती के बहुत पास से गुजरेगी उस समें भी टकराने की समभवना नहीं के बरावर है क्योंकि बहुत सारे लगुगरह पिर्थवी के नजदिक से गुजरते रहते हैं और आज साइंस इतना डेवलप्त कर गया है कि कोई भी अश्ट्राइड को धरती से टकराने से रोका जा सकता है और आसाने से इसे समुद्र की और गिराए जा सकता है जिससे पिर्थवी को जरा भी नुकसान होने की संभावना नहीं है इसलिए अफवाहों को ध्यान न दे अफवाहें फहलाना कुछ लोगों की आदत बन गई है फिलहाल घरों में रहें और कोरणा जैसी मामारी से बचे रहें और घर बैठे बैठे बोर नहों इसके लिए रोजधन आप को डाउनलोड करें घर बैठे गेम खेलें और पैसा जीतें और इसे आपको दूसरे को भेज कर भी पैसा कमा सकते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्सन में जाएं वहाँ पे लिंक दिया हुआ है वहाँ पे किलिकर करके डाउनलोड कर लें आपको डाउनलोड करते हैं 25 रुपया का बोनस मिल जाएगा जो 200 रुपया होते हैं आप भी ड्रोवल कर सकते हैं तो आसा करते हैं वीडियो आपको फसंद आई होगी अगर जानकार ये अच्छी लिगए तो लाइक करें ज्यादा ज्यादा सेयर करें और हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं कियें तो सब्सक्राइब कर लें और साथी बेल आइकन भी दबा दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं जानकार ये साथ पते के लिए वाई वाई अंटेक कियर हमें सब खुज रहे हैं